Hello friends, welcome to tulips tips for you. कैसे हैं आप? आई होप अच्छे होंगे और होली की तैयारियां कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, बुराई पर अच्छाई का पर्व और रंगों का त्यौहार होली दिनांक 9 मार्च फाल्गुन माह की पूर्णिमा को मनाया जाएगा। फाल्गुन माह की पूर्णिमा यानी होलिका दहन के दिन भद्रा काल सुबह सूर्योदय छः बजकर सैंतीस मिनट से शुरू होकर के दोपहर करीब डेढ़ बजे ही ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप सभी होली के बड़कुलों की, होली होला की माला बना करके घर पर पूजन कर सकते हैं। इसी तरह होलिका दहन का शुभ मुहूर्त शाम को प्रदोष काल में यानी शाम को छः बज के बाईस मिनट से आठ उनचास बजे तक किया जा सकेगा। वहीं पूर्णिमा तिथि रात ग्यारह बजे तक रहेगी। शाम को प्रदोष काल में होलिका दहन के समय भद्रा काल नहीं होने से होलिका दहन शुभ फल देने वाला रहेगा, जिससे रोग, शोक और दोष दूर होंगे। तो फ्रेंड्स, बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक ये त्यौहार भगवान के प्रति हमारी आस्था को मजबूत बनाने के लिए प्रेरित करता है, क्योंकि इसी दिन भगवान विष्णु ने अपने परम भक्त प्रहलाद को बचाया था और उन्हें छल से मारने का जतन करने वाली होलिका को सबक सिखाया था। अगर आप भी होलिका दहन की सोच रहे हैं तो इसके लिए आपको कुछ खास चीज़ों की ज़रूरत होगी, जैसे गोबर से बने बड़कुले, गोबर, गंगा जल या साफ पानी, पूजा में इस्तेमाल के लिए कुछ फूल मालाएँ, सूत, पांच तरह के अनाज, रोली, मोली, अक्षत, हल्दी, बताशे, रंग गुलाल, फल, मिठाई एटसेट्रा। होलिका दहन की पूजन विधि के लिए फाल्गुन शुक्ल पूर्णिमा की सुबह उठकर स्नान कर लेना चाहिए और फिर होलिका व्रत का संकल्प लेना चाहिए। दोपहर के समय होलिका दहन वाले स्थान जहां पर अपने को होली जलानी है को साफ पानी से धोकर के साफ करें और होली का सभी सामान, सूखी लकड़ी, उपले, सूखे कांटे इत्यादि एकत्र करें। गोबर से होलिका और प्रहलाद की प्रतिमा बनाएं, नरसिंह भगवान की पूजा करें, भगवान को सभी चीज़ें अर्पित करें। शाम के समय पूजा करें, फिर होलिका जलाएं और फ्रेंड्स उसकी तीन परिक्रमा लगाएं। भगवान नरसिंह का नाम लें और फिर पांचों अनाज को अग्नि में डालें। परिक्रमा करते हुए अर्घ्य दें, कच्चे सूत से होलिका पर लपेटते हुए परिक्रमा करें। गोबर के बड़कुले, चने की बाली, जो गेहूं इत्यादि होलिका में डालें, गुलाल डालें और जल चढ़ाएं। अंत में होलिका की भस्म अपने घर लेकर जाएं और उसे मंदिर वाली जगह पर रख दें। होलिका दहन। अब फ्रेंड्स मैं आपको होलिका दहन की कथा सुनाती हूँ। सालों साल पहले धरती पर एक राजा हुआ करता था, नाम था हिरण्यकश्यप। बहुत ही अत्याचारी और अभिमानी राजा था। हिरण्यकश्यप चाहता था कि उसकी प्रजा किसी देवता की नहीं बल्कि हिरण्यकश्यप की खुद की पूजा करे और इसे ईश्वर माने। लेकिन हिरण्यकश्यप का खुद का पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु का परम भक्त था। ये बात हिरण्यकश्यप के गले नहीं उतरती थी। उसने प्रहलाद को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन प्रहलाद ने भगवान विष्णु के प्रति अपनी आस्था को कभी कम नहीं होने दिया। प्रहलाद की भक्ति को जरा भी बदलाव न आता देख हिरण्यकश्यप ने उन्हें यातनाएं देनी शुरू कर दी।
हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को जान से मारने की योजना बनाई और इसमें उसका साथ दिया उसकी बहन होलिका ने। इस योजना के तहत होलिका विष्णु भक्त प्रहलाद को लेकर अग्नि में बैठ गई, क्योंकि होलिका को आग में न जलने का वरदान प्राप्त था। भगवान विष्णु ने होलिका का ये छल समझ लिया और इस अग्नि से प्रहलाद को सकुशल बचा लिया। लेकिन होलिका के लिए अग्निकाल साबित हुई और तभी से होलिका दहन मनाने की परंपरा शुरू हो गई है। तो फ्रेंड्स, आप सभी को होली की बहुत बहुत बधाई। Happy Holi to all.